हेलो दोस्तों, Steno Help PP में आप सभी का स्वागत है। आज का डिक्टेशन हम हिंदुस्तान के एडिटोरियल से बोलेंगे, जिसकी गति सीमा 80 से 90 शब्द प्रति मिनट रखी जाएगी। अगर आपने अभी तक इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। इन दोनों की तरह के लोग आजकल आपको मिल जाएँगे। सोशल मीडिया पर ऐसे लोगों की कमी नहीं जो हर रोज़ अपनी नई सेल्फी यानी तस्वीर वहाँ चस्पा कर देते हैं। कुछ तो एक ही दिन में कई कई तस्वीरें टाँक देते हैं, हर बार अलग जगह अलग पृष्ठभूमि की तस्वीर। पर इसी के साथ दूसरी तरह के लोग भी खूब दिखाई देते हैं। वे लोग जो हर रोज़ एक नया सुभाषित सोशल मीडिया पर पेश करते हैं, कुछ गहन गंभीर या कुछ बहुत भावुक सी बात। सोशल मीडिया पर ऐसे सुभाषित और सेल्फी लगाने वालों की बाढ़ लगातार बढ़ती जा रही है। इनमें बहुत सारे वे लोग हैं जिनसे हम आमने सामने उतना नहीं मिलते जितना कि इसी सोशल मीडिया के जरिए मिलते हैं। कुछ से तो सिर्फ यही मुलाकात होती है और यहीं पर उनके व्यवहार से हम उनके बारे में राय बनाते हैं। ऐसी ही एक आम राय यह है कि जो लोग अपनी बहुत ज़्यादा सेल्फी लगाते हैं वे बहुत आत्ममुग्ध होते हैं। कई बार ऑनलाइन दोस्त ऐसे लोगों से बचने की कोशिश करते दिखते हैं और जो लोग रोज़ रोज़ सुभाषित वचन पेश करते हैं उनके बारे में भी हम मान बैठते हैं कि कुछ अपने और कुछ उधार के वाक्यों से वे अपने विद को विद्वान साबित करने में तुले हुए हैं। आम राय उनके बारे में भी कोई बहुत अच्छी नहीं होती, लेकिन अच्छी राय न रखने वाले भी गाहे बगाहे सुभाषित फॉरवर्ड करते या चुरा कर पोस्ट करते रहते हैं। वे जो करते हैं उसे छोड़ दें तो क्या उनके बारे में आम राय ठीक है?
दो मनोवैज्ञानिकों ने इसे समझने की कोशिश की तो बहुत दिलचस्प नतीजे सामने आए। कनाडा की वाटरलू यूनिवर्सिटी के इगोर ग्रॉसमैन और वॉशिंगटन स्टेट यूनिवर्सिटी के क्रिस बेरी ने इसके लिए एक प्रयोग किया। उन्होंने इंस्टाग्राम पर तरह तरह की पोस्ट करने वालों के दो ग्रुप बनाए। एक में वे लोग थे जो इंस्टाग्राम पर बहुत सारी सेल्फी लगाते हैं और दूसरे में वे जो तरह तरह के अमृत वचन पोस्ट करते हैं। इन सब की ऑनलाइन सक्रियता का अध्ययन तो किया ही गया, साथ ही उनकी मानसिक स्थिति और उनके बौद्धिक स्तर यानी आईक्यू का आकलन भी हुआ। शोध में पाया गया कि ऐसे लोगों के बारे में बनाई गई राय अधिकतर गलत है। एक तो यह भी पाया गया कि जो सेल्फी लगाते हैं वे उनके मुकाबले कम आत्ममुग्ध हैं जो सुभाषित वचन पोस्ट करते हैं। भले ही यह आत्ममुग्धता अपनी सूरत पर ना होकर अपनी अकल और गंभीरता पर हो। इसके विपरीत सेल्फी लगाने वालों में आत्मसम्मान ज़्यादा पाया गया है। यह भी समझ में आया है कि इन दोनों ही आदतों का बौद्धिक स्तर से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन journal of research in personality में प्रकाशित यह अध्ययन हमें नहीं बताता है कि अगर यही सच है तो सेल्फी लगाने वालों के बारे में आम राय इतनी खराब क्यों है। पिछले दशक में दो चीज़ें एक साथ हुई हैं। एक, सोशल मीडिया का काफ़ी विकास हुआ है और दूसरी, मोबाइल कैमरे ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर होते जा रहे हैं। इसकी वजह से एक ऐसी पीढ़ी हमारे सामने है जिसकी इतनी तस्वीर अब तक खींची जा चुकी हैं जितनी कि कैमरे के आविष्कार के बाद पिछली सारी पीढ़ियों की कुल जमा तस्वीरें भी नहीं थी।
सोशल मीडिया और ये तस्वीरें हमें और हमारी शख्सियत को तेज़ी से बदल रही है। इस पर अभी काफ़ी शोध की ज़रूरत है। स्टॉप।